मेरे सुसाल वालों ने मेरे आगे शर्त रखी कि मैं अपने सुसाल से अरनिका करके शारिरिक संबन बनाऊंगी कॉंग्रेस की सरकार आएगी जो 2019 में और हम इस टिपल तालाग कानून को खारिज करेंगे योगी जी मोदी जी जो भी मेरे हमदर्ड बनना है मतलब समझ रहे मेरी तक्लिफों में यही कोंगी अभी उनके कानून में मुझे इंसाफ मिलना चाहिए राजीव गांदी के समय साब आणो केस में कॉंग्रेस ने जो गल्पी की थी अब वही गुना उसने कर दिया है मुस्लिम महिलाओं के सुरक्षित भविश्य के लिए तीन तलाक कानून बनने के बाद भी चीपल तलाक के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे ताजा मामला उत्तर प्रदेश के बरेली से सामने आया है एक महिला को उसके पती ने तीन तलाक दे कर घर से बाहर निकाल दिया महिला का रोप है कि उसके पती ने चीपल तलाक दे कर अपने भाई से हलाला करने के लिए दबाव बनाया लेकिन जब वो इस बात के लिए राजी नहीं हुई तो सस्राल वालों ने उसे घर से बाहर कर दिया तो कहना है अब मेरे भाई से तुम मुन्ना और्फ जाविस से हलाला करोगी निका करके तो इस दुबारे इस घर में रह सकती हो तो मैंने कि तुम लोगों ने मेरा तमाशा बना के रखा है मैंने इस बात से साफ इंकार करा ये क्या बात हुई और क्या ना इस तरह से तो आपके पाच लड़के हैं तो सब के साथ ऐसे ही कराएंगे अब बरेली की ये हलाला पेडित महिला मोदी और योगी सरकार से मदद की गुहार लगा रही है और तीन तलाग कानून पर सवाल खड़े करने वाले लोगों से पूछ रही है कि बेसाहारा मुस्लिम महिलाओं की मदद कौन करेगा इस महिला का ये सवाल वाजित है क्योंकि दो दिन पहले ही कौंगरिस के अलपसंख्यक माहा दिवेशन में पार्टी की एक नेता ने राहुल गांदी की मौजूदगी में कहा था कि कौंगरिस सरकार में आने पर तीन तलाग कानून को खत्म कर देगी वो एक और हतियार है जो नरेंडर मोदी जी ने तैयार किया है कौंगरिस की सरकार आएगी 2019 में और हम इस टिपल तलाग कानून को खारिज करेंगे कौंगरिस भले ही मुस्लिम हिलाओं के लिए बरे कानून को खत्म करने की बात कर रही है लेकिन बरेली में तीन तलाग की इस घटना पर बीजेपी नेतारून जेटली ने ट्वीच करते हुए सवाल उठाया है कि क्या बरेली की निकाह हलाला की घटना आपकी अंतरात्मा को नहीं जग जोड़ती वही इस मामले पर प्रधारमतिने निमोदी ने कौंगरिस के स्टैंड पर सवाल खड़े करते हुए कहा कि कौंगरिस मुस्लिम महिलाओं का धर्द नहीं समस्ती और कौंगरिस ने दिखा दिया है कि उसे सुप्रिम कोट की भी कोई परवाह नहीं है साथ क्यों कौंगरिस यहाब खुल करके कह दिया है कि वह तीन तलाग चलने देगी मुस्लिम बेटियों की बरबादी होने देगी तीन तलाग को रोकड़े के कानून का विरोज करती और कहते हैं हम आएंगे तो इस कानून अगर मोदी लाकर के जाएगा तो भी खतम कर देगे वो भूल गई है कि तीन तलाग से पिडित मुस्लिम महिलाओं को इतने बुरे दोर से गुजरना होता वही इस मुद्दे पर जारी बहस को मुस्लिम समाज राजरीती बता रहा है मुस्लिम समाज से जुड़े लोग 20 बाद पर ही जोर दे रहे हैं कि तीन तलाग मजहभी मामला है इसलिए इस पर आजरीती करने की बजाए इसे इसलामी तोर तरीकों से ही खत्म किया जाना चाहिए जिन लोगों ने अपनी बीवियों को बगेर तलाग दिये छोड़ रखा है उनको 6-6 साल के सदा दे बे मतलब के लिए अपनी आन और शान के लिए छोड़ रखा है उनको उनके लिए बिलाना चाहिए और वो हिंदू मुसल्मान का मसला नहीं है जादा तर लोगों ने ये कर रखा बीविया छोड़ रखी है दूसरी आउर्टे कर रखी है उसके लिए कोई नहीं भी लाया गया ये तो सिर्म मुसल्मान को हीमुलेट करने के लिए जितने काम हो सकते थे मुसल्म समाज भले ही इस मामले पर राजनीती के आरोप लगा रहा हो लेकिन खुद मुसल्म समाज के अंदेखी की वज़े से ही तीन तलाग आज मुसल्म महिलाओं के शोशन का एक हथियार बन गया है यही वज़े है कि कानून बनने के बाद भी बरेली जैसे निकाह हलाला के मामले सामने आते हैं